प्रभु बस आने ही वाले हैं, एक दिन का और इंतजार कर लीजिए। जब कंस के अत्याचार से पूरी मथुरा नगरी परेशान थी तो आज ही का दिन रहा होगा, सभी भक्त कृष्ण अवतार की राह देख रहे थे और कल जन्माष्टमी की आधी रात कृष्ण लल्ला ने जन्म लिया था। चलिए इस मौके को खास मनाते हैं। आज और कल janmashtami special मनाते हैं। कन्हैया का नाम लेकर शो की शुरुआत करते हैं। आज मैं आपको कल होने वाले जन्माष्टमी के व्रत के बारे में बताऊंगी। आपको जन्माष्टमी का व्रत कैसे रखना है ये जानेंगे। आपको जन्माष्टमी की मूर्ति के बारे में भी बताऊंगी। कल आपको कन्हैया की मूर्ति कैसे स्थापित करनी है, क्या ध्यान रखना है, सब जानिएगा। और आज ही आपको जन्माष्टमी के मंत्रों के बारे में भी बता दूंगी, जिसे कल जपना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। janmashtami special शो में आज आपको श्री कृष्ण से जुड़े महा उपाय बताऊंगी। क्या आपके पास पैसा नहीं टिकता? तो जानिए पहला महा उपाय। आपको श्री कृष्ण की पीताम्बरधारी कहा जाता है, यानी कि पीले रंग के कपड़े पहनने वाला। इसीलिए कल यानी कि जन्माष्टमी पर पीले रंग के कपड़े पहने और श्री कृष्ण को पीले रंग के फूल अर्पित करें। मैं आपको हमेशा अगले दिन के त्यौहार में क्या करना है एक दिन पहले ही बता देती हूँ। ये तो आपको मालूम है कल रात ठीक 12 बजे कृष्ण लल्ला का जन्म होगा, लेकिन आपको कल व्रत कैसे रखना है वो आज ही जान लीजिए ताकि कहीं कोई गलती ना हो। कल सुबह व्रत शुरू करने से पहले आज रात हल्का भोजन कर लें। कल सुबह जल्दी उठकर पानी में तिल डालकर नहाकर साफ कपड़े पहने। पूरे दिन आपको अन्न का सेवन नहीं करना है। आपको फल आदि ग्रहण कर सकते हैं आप। व्रत रात 12 बजे भगवान श्री कृष्ण का जन्म होगा, उसके बाद ही तोड़ना है। स्नान आदि करने के बाद सूर्य, सोम, पवन, भूमि, आकाश को नमस्कार करके पूर्व या उत्तर की ओर मुँह करके बैठे हैं। इसके बाद जल, फल, कुश और गंध लेकर संकल्प लें कि मैं कृष्ण जन्माष्टमी व्रत कुछ विशिष्ट फल और पापों से छुटकारा पाने के लिए करूंगा या करूंगी। शाम के समय एक बार फिर काले तिलों को जल से स्नान कर देवी जी के लिए सूत के एक छोटा सा घर बनाएं। उसे वनमाला आदि से सजाकर द्वार पर रक्षा के लिए खड़ा करके रखें। सूत से बने घर में स्वास्तिक आदि और ओम का मंगलिक चिन्ह बनाएं। सूती का गृह में श्री कृष्ण सहित माता देवकी की स्थापना करें। एक पाले या झूले पर भगवान श्री कृष्ण के बाल गोपाल वाली तस्वीर या मूर्ति को स्थापित करें। इसके बाद पूरे भक्ति भाव से फूल, धूप, अक्षत, नारियल, सुपारी, ककड़ी, नारंगी से भगवान श्री कृष्ण की पूजा करें। भगवान श्री कृष्ण का जन्म रात 12 बजे होगा। जन्म के वक्त आपको भगवान श्री कृष्ण की विशेष पूजा करनी है। इस विशेष पूजा की विधि और सामग्री मैं आपको कल बताऊंगी। आइए बात करते हैं आज के दूसरे महा उपाय की। क्या नौकरी में प्रमोशन नहीं मिल रहा? कल जन्माष्टमी पर 7 कन्याओं को घर बुलाकर खीर और सफ़ेद रंग की मिठाई खिलाएं।
श्री कृष्ण की कृपा मिल जाए तो जीवन का हर संकट दूर हो जाएगा। आपके लिए बड़े ही काम की जानकारी लाई हूँ। कल जन्माष्टमी पर घर में श्री कृष्ण की तस्वीर या मूर्ति स्थापित करने से पहले एक ज़रूरी बात सुनिए। श्री कृष्ण को छह चीज़ें बहुत प्रिय हैं। उनमें से एक है बांसुरी, दूसरी गाय, तीसरी मिश्री, चौथा मोरपंख, पांचवा कमल और छठा वैजयंती माला। इसलिए जब भी आप श्री कृष्ण की मूर्ति को स्थापित करें तो ध्यान रखिएगा कि उनके साथ ये छह चीज़ें ज़रूर हों। जो भी भक्त श्री कृष्ण को ये छह चीज़ें अर्पित करता है उसके घर में सुख, समृद्धि, ऐश्वर्य की कमी नहीं होती। जानिए कैसे। श्री कृष्ण को तीन वजह से बांसुरी पसंद है। पहला, बांसुरी एकदम सीधी होती है, उसमें गांठ नहीं होती है, जो संकेत देता है कि अपने अंदर किसी तरह की गांठ मत रखो, मन में बदले की भावना मत रखो। दूसरा, बिना बजाय ये बचती नहीं, मानो कह रही है कि जब तक कहा ना जाए तब तक मत बोलो। और तीसरा, ये जब भी बचती है मधुर बचती है, जिसका अर्थ हुआ कि जब भी बोलो मीठा बोलो। कहते हैं गाय के शरीर में 33 करोड़ देवी देवताओं का निवास होता है। साथ ही गाय सभी गुणों की खान है, इसीलिए श्री कृष्ण को गाय बहुत प्रिय है। घर के मंदिर में श्री कृष्ण के साथ ही गाय और बछड़ा भी रखना चाहिए। मोर का पंख देखने में बहुत सुंदर होता है, इसमें सम्मोहन का प्रतीक माना जाता है। मोर को ब्रह्मचर्य युक्त प्राणी समझा जाता है, इसीलिए श्री कृष्ण मोर पंख धारण करते हैं। मोर मुकुट का गहरा रंग दुख और कठिनाइयाँ, हल्का रंग सुख, शांति, समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। आगे बढ़ूं उससे पहले एक ज़रूरी बात, श्री कृष्ण के सिर पर सुशोभित मोर का पंख वास्तुशास्त्र में बहुत महत्व रखता है। आपके घर में लगा मोर पंख आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। इसके बारे में आपको कल डिटेल में बताऊंगी। अभी आगे बढ़ते हैं। श्री कृष्ण को कमल भी बहुत प्रिय है। कमल कीचड़ में उगता है लेकिन हमेशा कीचड़ से अलग रहता है, इसीलिए कमल पवित्रता का प्रतीक है। कान्हा को माखन मिश्री भी बहुत प्रिय है। मिश्री का एक महत्वपूर्ण गुण ये है कि इसे जब भी माखन में मिलाया जाता है उसकी मिठास माखन के कण कण में घुल जाती है। मिश्री युक्त माखन जीवन और व्यापार में प्रेम को अपनाने का संदेश देता है। भगवान के कलम में वैजयंती माला है जो कमल के बीजों से बनी है। दरअसल कमल के बीज सख्त होते हैं, कभी टूटते नहीं, सड़ते नहीं, हमेशा चमकदार बने रहते हैं। इसका मतलब ये है कि जब तक जीवन है तब तक ऐसे ही प्रसन्न रहो। दूसरी ये माला के बीज हैं जिनकी मंजिल भूमि है। भगवान कहते हैं ज़मीन से जुड़े रहो, जितने भी आगे क्यों ना बन जाओ, हमेशा अपने अस्तित्व को असलियत के नज़दीक रखो। अब बात करते हैं आज के तीसरे महा उपाय की। क्या कोई ज़रूरी काम अटका हुआ है? जन्माष्टमी के दिन कृष्ण मंदिर में नारियल और 27 बादाम चढ़ाएं। जन्माष्टमी के मौके पर अगर आपको वो महामंत्र नहीं बताया जिसे जपने से श्री कृष्ण कन्हैया की कृपा मिलती है तो फिर क्या बताया। चलिए आपको बताती हूँ। कल आपको नहाने के बाद मंत्रों को जपना है। मंत्र नोट कीजिए। पहला मंत्र जानिए क्या है।
ओम श्री नमः श्री कृष्णाय परिपूर्णतमाय स्वाहा। ये कृष्ण का जो मंत्र है ये सप्ताक्षर मंत्र है। इस मंत्र का पाँच लाख जाप करने पर मंत्र सिद्ध हो जाता है और जिसका ये मंत्र सिद्ध हो जाता है उसे सब कुछ प्राप्त होता है। दूसरा मंत्र है गोवल्लभाय स्वाहा। ये सात अक्षरों वाला श्री कृष्ण का मंत्र जाप करने से जो भी जाप करता है उसे सिद्धियों की प्राप्ति होती है। तीसरा मंत्र आठ अक्षरों वाला है, श्री कृष्ण मंत्र है गोकुल नाथाय नमः। इस आठ अक्षरों वाले श्री का, कृष्ण का मंत्र जो भी जाप करता है उसकी सभी इच्छाएं और अभिलाषाएं पूरी हो जाती हैं, श्री कृष्ण की कृपा मिलती है। चौथा मंत्र है क्लीम ग्लीम क्लीम श्याम मंगलाय नमः। दस अक्षरों वाला ये मंत्र श्री कृष्ण का है। इसका जो भी साधक जाप करता है उसे संपूर्ण सिद्धियों की प्राप्ति होती है। अभी तीन मंत्र बाकी हैं, वो कल बताऊंगी। जन्माष्टमी के दिन आपको सफल बनाएंगे ये। अभी आगे बढ़ते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने गीता ज्ञान के जरिए अर्जुन को मार्गदर्शन दिया था। वो गीता ज्ञान आज के युग में भी उतना ही अहम है। श्री कृष्ण के ज्ञान को आप अपनी लाइफ में फॉलो करके बेस्ट मैनेजमेंट गुरु बन सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को लक्ष्य पर ध्यान देने का ज्ञान दिया। आप भी अपने काम में सिर्फ लक्ष्य पर फोकस रहें, फिर देखिए सफलता आपके कदम चूमने लगेगी। कौरव और पांडव के बीच युद्ध के दौरान अर्जुन ने कौरवों के रूप में अपने ही लोग उनको नजर आने लगे। ऐसे में धनुष उठाने से मना कर देते हैं वो। तब श्री कृष्ण युद्ध के मैदान में ही अर्जुन को अपने उपदेशों के नैतिकता और अनैतिकता का पाठ पढ़ाते हैं और युद्ध के लिए कहते हैं। इसी तरह आज के मैनेजर भी असंभव लक्ष्य को पूरा करने के लिए उनको दिए जाते हैं। ऐसे में कृष्ण जैसे बॉस की ज़रूरत है जो टारगेट पूरा करने में हेल्प करे। गीता में कहा गया कि अहंकार के कारण नुकसान होता है। ऐसे में ज़िंदगी में जब भी सफलता मिलती है तो हम अहंकार से भर जाते हैं, उसके बाद हमारा पतन शुरू हो जाता है। इसीलिए गीता में श्री कृष्ण का ज्ञान आज के मैनेजर पर भी लागू होता है। कृष्ण कहते हैं कि कर्म करते रहो, पर साथ में आगे बढ़ने के लिए अपने आप को अपडेट भी करते रहो। अपने ज्ञान को अपडेट किए बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते। समय को पहचानें और उसके मुताबिक चीज़ें सीखें, तभी आप तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। अपने जीवन में श्री कृष्ण को सबको साथ लेकर चले। इसी तरह आप भी अपने मैनेजर हैं अगर, तो अपने आसपास अपने कुलीग्स, अपने काम करने वालों को साथ लेके चलना चाहिए। आइए बात करते हैं आज के चौथे महा उपाय की। क्या दुकान में बरकत नहीं हो रही है? भगवान श्री कृष्ण को पान का पत्ता चढ़ाएं, फिर इस पत्ते को घर लेकर आएं, इस पर लाल सिंदूर के मंत्र से श्रीम लिखें और तिजोरी में रख लें। आज आपको श्री कृष्ण को चढ़ाने वाले छप्पन भोगों की जानकारी देने वाली हूँ। मुरारी को छप्पन भोग लगाने की तीन कथाएं हैं। मैं आपको जन्माष्टमी के मौके पर सब सुनाती हूँ, ध्यान से सुनिए।
पहली कथा के मुताबिक माता यशोदा बाल कृष्ण को एक दिन में आठ पहर भोजन कराती थी, यानी कि बाल कृष्ण आठ बार भोजन करते थे। एक बार जब इंद्र को प्रकोप से सारे व्रज को बचाने के लिए भगवान श्री कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत को लिटिल फिंगर पे उठा लिया, तब लगातार सात दिन भगवान ने अन्न और जल का ग्रहण नहीं किया। आठवें दिन जब भगवान ने देखा कि इंद्र की वर्षा बंद हो गई, तब सभी ब्रजवासियों को गोवर्धन पर्वत से बाहर निकल जाने को कहा। तब दिन में आठ पहर भोजन करने वाले श्री कृष्ण को लगातार सात दिन तक भूखा रहना पड़ा। उनके ब्रजवासियों और मैया यशोदा के लिए बहुत उनको कष्ट, मतलब उनको बहुत कष्ट हो रहा था। तब भगवान के लिए अपनी भक्ति दिखाते हुए सभी ब्रजवासियों और यशोदा माता ने सात दिन और आठ पहर के हिसाब से, यानी कि सेवन इंटू एट छप्पन जो डिशेस हैं बाल गोपाल को उसका भोग लगाया। दूसरी कथा के मुताबिक गोकुल में भगवान श्री कृष्ण राधा जी के साथ एक दिव्य कमल पर विराजमान थे। उस कमल में तीन परतें होती हैं। इसके तहत में पहली परत में आठ, दूसरी में सोलह और तीसरी में बत्तीस पंखुड़ियाँ होती हैं। इस तरह हर पंखुड़ी एक सखी और बीच में भगवान विराजते हैं। इस तरह कुल पंखुड़ियाँ जो हैं इसकी संख्या 56 होती हैं। ये 56 संख्या का अर्थ है, इसीलिए छप्पन भोग से भगवान श्री कृष्ण अपनी सखियों के संग तृप्त होते हैं। अब तीसरी कथा भी जान लीजिए। श्रीमद् भागवत कथा के मुताबिक जब श्री कृष्ण को गोपियों ने पति के रूप में पाने के लिए एक महीने तक यमुना में ना केवल स्नान किया बल्कि कात्यायनी माँ की पूजा अर्चना की ताकि उनकी मनोकामना पूरी हो, तब श्री कृष्ण ने उनकी मनोकामना पूरी करने पर हामी भर दी। तब व्रत की समाप्ति हुई। मनोकामना पूरी होने पर गोपियों ने छप्पन भोग का आयोजन करके भगवान श्री कृष्ण को भेंट किया। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप की। जाहिर है जन्माष्टमी से जुड़ी बात ही होगी। जैसे मैंने आपको बताया कि श्री कृष्ण को माखन मिश्री बहुत पसंद है। माखन और मिश्री आपकी लाइफ में स्मूथनेस और मिठास की बात करता है। आप जन्माष्टमी पर गरीब बच्चों को माखन मिश्री छोटी-छोटी मटकियों में डालकर बांटिए, इससे आपकी ज़िंदगी में स्मूथनेस और मिठास दोनों आएगी। फेसबुक पर पायल शर्मा ने हमारे साथ अपनी समस्या शेयर की है। पायल जो भी काम करती हैं उसमें रुकावट आ जाती है, जिससे वो दुखी हैं, उपाय जानना चाहती हैं। आप सात गांठ लगाकर पीपल के पेड़ पर लगातार 44 डेज तक सफ़ेद सूती धागे पर बांधकर लगाइए, आपकी रुकावटें दूर होगी। एंटरटेनमेंट की बात हम बाद में करेंगे। आपके कल को अच्छा करने के लिए क्या करना है राशि के हिसाब से वो जानिए। मेष राशि के लोग ज़्यादा पैसा खर्च करने से बचें। लक साथ दे रहा है आपका 55%। वृषभ राशि के लोग अपने इष्ट को याद करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 69%। मिथुन राशि के लोग चाय ज़्यादा नहीं पिए। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 58%। कर्क राशि के लोग बहन से झगड़ा नहीं करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 52%।
सिंह राशि के लोग खाने में सोयाबीन दीजिए। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 54 परसेंट। कन्या राशि के लोग शिवजी का नाम लें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 73 परसेंट। तुला राशि के लोग खाने के बाद सौंफ खाएं। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 56 परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग दिन में दो तीन बार नींबू पानी ज़रूर पिएं। किस्मत साथ दे रही है आपका 66 परसेंट। धनु राशि के लोग मंदिर में श्रृंगार का सामान दें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 69 परसेंट। मकर राशि के लोग गमले में पानी जमा होने नहीं दें। किस्मत साथ दे रही है आपका 57 परसेंट। कुंभ राशि के लोग पेट का ख्याल रखें। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 53 परसेंट। मीन राशि के लोग हल्का नाश्ता करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 51 परसेंट। अब हम बात करेंगे आज के पांचवें और आखिरी महा उपाय की। क्या कर्जे से मुक्ति नहीं मिल रही? श्री कृष्ण को धूप, दीप और पीले रंग के फूल चढ़ाएं और दाहिने हाथ में तांबे का कड़ा पहनें।